अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, हम पढ़ने जा रहे हैं साइंस फिक्शन और सबसे इम्पॉर्टेंटली कि साइंस फिक्शन की कहानी को आप साइंस के क्लासरूम में जब लेकर आएंगे तो क्या करेंगे और क्या कर सकते हैं, टीचर्स और स्टूडेंट के पास क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या ये एक इंतहाई क्रिटिकल थिंकिंग का प्रोसेस हो सकता है और एक इंटरेस्टिंग एक्टिविटी बन सकती है? बिल्कुल बन सकती है। सो, जब हम कोई साइंस फिक्शन कहानी अपनी क्लासरूम में लेके आते हैं, स्पेशली साइंस क्लासरूम में, तो हमारे सामने दो क्वेश्चन आते हैं, व्हाट इफ़ क्वेश्चन और एक्स्ट्रापोलेटिव इफ़ दिस। सो ये क्वेश्चन हमें ज़रूर ज़रूर पूछने चाहिए। अगर ये होता तो फिर क्या होता, या ये हो गया है तो अब इससे क्या पॉसिबिलिटीज़ मौजूद हैं। हाइपोथेटिकल क्वेश्चन जिससे बच्चों की इमेजिनेशन जो है वो खुलती है और फिर वो साइंस के कॉन्सेप्ट को वहाँ सामने रखते हुए मल्टीपल पॉसिबिलिटीज़ या सॉल्यूशंस बता सकते हैं। सो, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साइंस फिक्शन पढ़ने के बाद स्टूडेंट से ये किया जा सकता है कि अगर हम एंडिंग को चेंज कर दें आ, तो क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं जो इसके अंदर चेंज हो जाएंगी आ, या कोई नई पॉसिबिलिटीज़ जो हैं वो खुल जाएंगी, क्या क्या चीज़ें इवेंट इसमें हैं जो एंडिंग चेंज होने से चेंज होने पड़ेंगे। आ, अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है, आप ये पूछ सकते हैं कि जो प्लॉट है, थीम है, अगर आप इसको रिप्लेस कर दें किसी रियलिस्टिक चीज़ से या मैजिकल चीज़ से तो ये पूरा साइंस फिक्शन का प्लॉट कैसे चेंज हो जाएगा, कैसे पूरा सिनेरियो चेंज हो जाएगा, कैसे ये वेपन्स चेंज हो जाएंगे, कैसे इन कैरेक्टर्स को चेंज करना पड़ेगा, कैसे टेक्नोलॉजी चेंज हो जाएगी अगर ये रियलिस्टिक टेक्नोलॉजी हुई और कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टेक्नोलॉजी ना हुई तो। Science fiction is an activity identify the realistic versus the fictional. Science fiction के अंदर डेफिनेटली हर अच्छी फिक्शन के अंदर इस तरीके से लिखा जाता है कि वो कन्विंसिंग हो, वो ऑथेंटिक हो, वो लाइफ से रिलेटेड हो और क्लोज हो। तो उसके अंदर हमेशा कुछ ना कुछ एलिमेंट ऐसे ज़रूर मौजूद होते हैं जो रियलिस्टिक होते हैं और कुछ ना कुछ ऐसे एलिमेंट ज़रूर मौजूद होते हैं जो कि फिक्शनल होते हैं, जो कि रियल लाइफ से रिलेट नहीं करते, पर वो क्योंकि मिला के बनाए जाते हैं इसलिए उनको पढ़ना, उसको एंजॉय करना, उससे रिलेट होना आसान होता है। So science fiction often plays with this idea, जैसे कि आपकी पॉसिबल चीज़ें हो सकती हैं लेकिन वो अभी पॉसिबल नहीं है, जैसे कि speed like faster than light travel या आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में हो सकती है जो कि अभी ऐसी नहीं है लेकिन हो सकता है मुस्तकबिल में हो जाए। साइंस फिक्शन के अंदर कुछ ऐसे आइडियाज़ मौजूद होते हैं जो कि लगता है बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, आ, शायद हम उसके बारे में अभी नहीं जानते, आ, जैसे कि हमारे यहाँ टाइम ट्रैवल का कॉन्सेप्ट है। So identifying this situation together in the classroom, और इसके बारे में हमने ये देखना होता है बच्चों के साथ मिलके कि इस कहानी में जो इन्फॉर्मेशन बताई गई है अब वो इन्फॉर्मेशन कितनी ऑथेंटिक है, कितनी इंटरेस्टिंग है, कितनी रियलिस्टिक है और कितनी जो है फिक्शनल है। इसके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। आप बच्चों के साथ एक ग्राफिक ऑर्गेनाइजर बना सकते हैं या वेन डायग्राम बना सकते हैं डिफरेंट कॉलम्स में, उसके अंदर एक साइड पर लिख सकते हैं इस कहानी के अंदर कौन सी चीज़ें हैं जो साइंटिफिक हैं पर रियलिस्टिक हैं।
आ, उनको अलाइन करें। बीच में आप उन चीज़ों का कॉलम बनाएं जिसके अंदर आप ये लिखें कि ये रियलिस्टिक तो नहीं है, क्या ये रियलिस्टिक हो सकती हैं, उन कॉन्सेप्ट का एक टेबल बनाएं और थर्ड टेबल उन चीज़ों का बनाएं जो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। और स्टूडेंट फिर उसको डिस्कस करें कि वो जो इम्पॉसिबल सेक्शन है आ, वो उनके ख्याल में क्यों इम्पॉसिबल है और आ, क्यों आ, किस तरीके से उसको एक्सप्लेन किया जा सकता है। जैसे कि एलियंस, अगर वो कहते हैं कि एलियंस जो हैं दे आर इम्पॉसिबल, ये अनरियलिस्टिक हैं, तो हम ये देखना चाहेंगे कि स्टूडेंट जो है वो कितना जानते हैं यूनिवर्स के बारे में, कि ऑलरेडी ह्यूमन काइंड का आ, जो नॉलेज है यूनिवर्स के बारे में कितना है और यूनिवर्स कितनी बड़ी है, is it any possibility still or not, अगर हम इसको टोटल अनरियलिस्टिक कह देते हैं। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आती है इंटरेक्टिव रीड अलाउड। ये एक रीडिंग इंस्ट्रक्शनल प्रैक्टिस है। इसके अंदर आप कहानी को रीड अलाउड करते हैं, आप बावाज़ बुलंद क्लासरूम में सुनाते हैं और उसके साथ आप इंटेंशनली कुछ क्वेश्चंस बनाते हैं और फिर बच्चों से वो सवालात करते हैं ताकि बच्चे जो हैं क्रिटिकली उन सवालों के जवाब जो हैं वो ढूंढ सकें और आपके सवालों को सोच सकें और ये देख सकें कि ये जो साइंस की साइंस फिक्शन के अंदर जो कहानी चल रही है उसकी क्या मॉरल कॉन्सिक्वेंसेस हैं, या साइंस जो है आगे जाके किस किस्म के एथिकल और मॉरल कॉन्सिक्वेंसेस जो है हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में या हमारे इन्वायरमेंट में पैदा कर सकती है। सो uh, बच्चों से इस किस्म के सवालात पूछे जा सकते हैं कि जो स्पेसिफिक साइंटिफिक एडवांसमेंट हो रही है इस कहानी के अंदर, क्या वो अच्छी होगी मुस्तकबिल में, क्या वो बुरी होगी, और उसमें हम डिफरेंट किस्म के पर्सपेक्टिव ले सकते हैं। सो, ये वो सवालात हैं जो साइंस की क्लास में हम साइंस फिक्शन पढ़ाने के बाद बच्चों से पूछ सकते हैं और रियलिस्टिक और अनरियलिस्टिक साइंटिफिक कॉन्सेप्ट को अलग अलग करके उनकी पॉसिबिलिटीज़ को देख सकते हैं।